बिहार का रुख कर लेते हैं। बिहार में अभी मतदान के लिए थोड़ा समय और बाकी है। बेगूसराय लिए चलते हैं आपको। संपादक बिहार अशोक मिश्रा हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे जानते हैं कि अब आखिरी दौर में है मतदान की प्रक्रिया चौथे चरण की, और थोड़ी देर पहले जब आप मतदाताओं से बात कर रहे थे तो मौसम सुहाना होने के बाद वो बारी वोट देने की अपनी प्रतीक्षा जो कर रहे थे तो घर से निकले हैं, मतदान केंद्र तक पहुंचे हैं। तो अब क्या तस्वीर है, क्या स्थिति है और दिन भर के इस भागदौड़ का क्या आकलन करते हैं अशोक जी?
धन्यवाद दीपक। देखिए, बेगूसराय लोकसभा क्षेत्र हॉट सीट है और केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह यहां से उम्मीदवार हैं और उनको टक्कर दे रहे हैं इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार और सीपीआई के उम्मीदवार अवधेश राय। लेकिन बेगूसराय में जो मतदान की प्रक्रिया थी सुबह में अच्छी दिखाई पड़ी, दोपहर में इसमें कुछ कमी देखी गई, लेकिन अब फिर से मतदान की जो प्रक्रिया है वो एक तरह से कहिए कि तेज हो गई है। और भले ही मतदान की प्रक्रिया का काउंट डाउन शुरू हो गया है, यानी कि एक घंटे के बाद मतदान समाप्त हो जाएगा, लेकिन जिस बूथ पर अभी हम खड़े हैं यहाँ स्थिति जस की तस है। यहाँ लोगों का आरोप है कि जो मतदान कर्मी हैं उन, उनका जो काम है वो थोड़ी धीमी गति से है। लोगों ने शिकायत भी जताई है और जो यहाँ पे आशंका जताई जा रही है कि जितनी भीड़ है उससे आप कह सकते हैं कि यहाँ शाम में सात बजे के बाद भी मतदान की प्रक्रिया पूरी नहीं होगी। हालांकि इसमें मतदाताओं का भी विशेष योगदान है कि उन्होंने बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया है और यही वजह है कि ये इनकी जो लाइन है वो अभी घटने का नाम नहीं ले रही है, कमने का नाम ले रही है। हम बात करते हैं फिर वैसे मतदाताओं से जो लंबे समय से यहाँ से पे खड़े हैं या जो बाद में आए हैं और अभी उन्हें इंतजार करना पड़ेगा, यानी कि छह बजे की जो समय सीमा है वो भी समाप्त हो जाएगी, लेकिन इनका वोट शायद नहीं पड़ पाए। क्या कहेंगे आप?
निश्चित रूप से प्रशिक्षण का अभाव प्रतीत होता है कि कर्मी को प्रचुर रूप से प्रशिक्षण नहीं दिया गया है, इसलिए मतदान की गति काफी धीमी है। अन्यथा इतना लंबी कतार इतने विलंब पांच बजे नहीं होना चाहिए मेरे समझ।
नहीं होना चाहिए। आप लोग भी तो देर से आए,
देर से आए या सोच के आए कि अवसर खाली मिलेगा, लेकिन उल्टा दिखने दिख रहा है। निश्चित रूप से इसमें हतोत्साहित करने का मेरा कोई उद्देश्य नहीं है मतदान कर्मियों का, लेकिन प्रशिक्षण उनको सही ढंग से लेना चाहिए।
क्या मानते हैं आप इसको?
जो बोले अनुभवी आदमी है, बिल्कुल सही बोले। अब रही बात देर से आने की, तो समय की निश्चित समय है, उसके अंदर ही तो हम लोग आए, देर कहाँ है?
आए हाँ,
तो ये सवाल आपका गलत है।
मतलब आपने सोचा कि अंत समय में जाएंगे सुविधापूर्वक वोट।
हाँ, भीड़ भीड़ नहीं मिलेगी, लेकिन भीड़ तो है।
क्या मतदान का कितना महत्व है उसमें भी, ये जब लोकसभा का चुनाव हो, एमपी का चुनाव हो, तो यह कितना महत्वपूर्ण हो जाता है?
बहुत महत्वपूर्ण है देश के विकास के लिए और खासकर युवाओं के लिए। जब हमारे भविष्य का सवाल है तो हमें काफी बढ़ चढ़ के भागीदारी होनी चाहिए।
हम्म,
पिछले आधे घंटे से हम लोग यहाँ खड़े हैं और अभी तक आगे बढ़ नहीं रही लाइन, तो लेकिन देश के विकास के लिए बहुत जरूरी है कि हर किसी को बढ़ चढ़ के मतदान करना चाहिए।
हम्म, हम्म। खास करके युवाओं को इसमें भागीदार बनना चाहिए।
युवाओं के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है।
हाँ। आप बताइए, आप तो
हम लोग समय से आए सर यहीं पे लेट हो गया क्या करें लाइन में खड़े हैं हाँ।
यही लेट हो गया समय से, लेकिन आप लोग आए।
चलिए, तो जो सोचा वो हुआ नहीं, लेकिन
हाँ पाँच बजे आ गए थे।
हाँ।
खुशनुमा बात यह है, अच्छी बात यह है कि मतदान को लेकर उत्साह कहीं कम नहीं हुआ। अशोक जी, हम फिर लौटेंगे आपके पास।